Hello friends, welcome to my channel super mom. Friends, आज हम बनाएँगे Sevai Upma. इसे Vermicelli उपमा भी कहते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए रेसिपी को शुरू कर देते हैं। तो पहले हम कढ़ाई को गरम करेंगे। अच्छे से कढ़ाई को गरम करके उसमें हम डालेंगे दो चम्मच तेल और इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच राई यानी कि Mustard सीड, इसे डालेंगे और इसमें डालेंगे हम चार से पाँच करी पत्ते और दो हरी मिर्च स्लिट की हुई उसे डालेंगे और इसे हम अच्छे से भूनेंगे जब तक कि हमारी, हमारा ये Mustard सीड अच्छे से नहीं भून जाता राई, क्योंकि अगर राई अच्छे से नहीं भुनेगा तो फिर ये कड़वा लगने लगता है। तो इसे अच्छे से हमें भूनना है। एक से दो मिनट अच्छे से हम भून लेंगे। तो राई हमारा भुन चुका है। तब इसमें हम डालेंगे एक मीडियम साइज का चॉप किया हुआ आलू। इसे छोटे-छोटे पीसेज में हमने कट कर लिया है, उसे हम इसमें डाल देंगे। आप इसमें चाहे तो और भी हरी सब्जियां डाल सकते हैं, जैसे गाजर, बीन्स, कॉलीफ्लावर वगैरह भी इसमें डाल सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे आधा कप हरी मटर। अगर हरी मटर फ्रेश आपके पास नहीं है तो इस जगह पे आप, बादाम भी यूज कर सकते हैं, मूंगफली के दाने यूज़ कर सकते हैं। इसे अच्छे से हम चला लेंगे और इसे ढककर हम एक से दो मिनट तक सॉफ्ट होने देंगे। तो एक से दो मिनट हो गया, इसे हम चेक कर लेते हैं। तो सब्जियां हमारी अभी आधी सॉफ्ट हुई है, आधी और सॉफ्ट होने बाकी रह गई हैं। अभी और ये भुनेगा और इसे हमें सॉफ्ट करना है। तो इसे ढककर अभी एक से दो मिनट और छोड़ेंगे हम। तो एक से दो मिनट हो गया है, चेक कर लेते हैं। तो सब्जियां हमारी भुन चुकी हैं अच्छे से। अब इसमें हम डालेंगे एक मीडियम साइज़ का चॉप किया हुआ टमाटर, इसमें हम डाल देंगे। और इसमें हम डालेंगे नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल देंगे। नमक डालने से टमाटर अच्छे से गल जाता है और सब्जियां भी साथ में अच्छे से पक जाएंगी। इसमें डालेंगे दो पिंच हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे।
और इसे भी हम मीडियम फ्लेम पे ढककर एक से दो मिनट के लिए पकने देंगे, मसाले को भूनने देंगे। तो एक से दो मिनट हो चुका है, चेक कर लेते हैं। तो सब्जियाँ हमारी लगभग पक चुकी हैं। अब इसमें हम डालेंगे एक कप Sevai. Sevai, ये Sevai Roasted है, Roasted मैं यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास Roasted नहीं है तो आप सिंपल Sevai को एक चम्मच शुद्ध घी में या रिफाइंड ऑयल में डालकर इसे आप एक से दो मिनट के लिए भून लें और फिर यूज करें। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और जितनी हमारी Sevai है उसके ठीक हम डबल इसमें पानी डालेंगे। पानी का मेजरमेंट सही होना चाहिए, तभी हमारी सेवैयाँ या उपमा खिली खिली बनेगा।
तभी हमारा उपमा खिला खिला बनेगा।
तो इसमें डाल दिए। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच Maggi masala. इससे टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा और बच्चे बहुत पसंद से इसे खाते हैं। तो इसमें डालेंगे हम Maggi masala. अगर Maggi masala नहीं है तो इसमें थोड़े से आप रेगुलर मसाले जैसे धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला यूज कर सकते हैं इसके जगह पे। तो इसमें डालेंगे थोड़ा सा धनिया पत्ती फ्रेश फ्रेश और इसे मीडियम फ्लेम पे ढककर हम इसे मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे और इसे हम ढककर दो से तीन मिनट पकाएंगे। देखिए दो से तीन मिनट हो चुका है और हमारा उपमा बनके बिल्कुल तैयार है और बिल्कुल खिला खिला बना हुआ है। अभी ठंडा होगा तो और खिला खिला हो जाएगा। इसे ठंडा होने देते हैं। तो उपमा हमारा ठंडा हो चुका है, Vermicelli ठंडा हो चुका है। इसे हम सर्व करते हैं। तो देखिए कितना खिला खिला बना हुआ है। बच्चे बहुत पसंद से खाते हैं Maggi masala डालने से। बच्चों को मैगी का टेस्ट इसमें आता है और बच्चे अच्छे से इसे खा भी लेते हैं। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस, इस लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और इस तरह से आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी बनता है। तो देखिए हमारा उपमा बनके रेडी है Sevai का। और बहुत खिला खिला बहुत टेस्टी बना है। तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye.